हे गाइस, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं class 6 के लिए है दोस्तों, और ये चैप्टर आपका थ्री है, चैप्टर आपका ये थ्री है और चैप्टर थ्री है दोस्तों। और इस चैप्टर का नाम है दोस्तों vayu जो है जीवन के लिए आवश्यक है, vayu जीवन के लिए आवश्यक है, vayu जीवन के लिए, जीवन के लिए आवश्यक। ये दोस्तों ये है आपका चैप्टर का नाम दोस्तों, ये आपका है क्या चैप्टर का नाम है। तो इस चैप्टर का नाम है दोस्तों, तो इसको ज़रा हम छोटे कर ले रहे हैं ना, छो, छो, छोटे तो नहीं हो रही है ऐसे फ़िलहाल के लिए। हाँ, इस चैप्टर का नाम क्या है, vayu जीवन के लिए क्या है, आवश्यक है। <clears throat> तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में केवल vayu के बारे में ही जाननी है। तो आज के बाद आपको vayu के बारे में डाउट क्लियर हो जानी चाहिए कि vayu क्या होता है और क्या नहीं होता है। इसके विषय में आज हम पूरी अध्ययन करने वाले हैं। अगर आपको जो चीज़ भी डाउट लगेगी दोस्त, तो आप कमेंट करके बताने का प्रयास कीजिएगा और हम आपको उत्तर बताने का प्रयास करेंगे। तो चलिए आज का लेक्चर को बिना समय गवाए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं हूं पप्पू गुरु और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल SCIENCE MAHAL। तो चलिए आज का जो वीडियो है शुरू करते हैं मजे तरीक़ों से और देखते हैं कि आज इस वीडियो में हम क्या-क्या सीखते हैं और क्या-क्या नहीं सीखते हैं। तो कुछ नहीं करनी है, अब देखिए अब क्या होता है और क्या नहीं होता है। थोड़ी सी हम साफ़ कर ले रहे हैं, ठीक है। साफ़ करने के बाद फिर इसके बाद मैं आपको पढ़ाऊँगा। तो चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं ना कि vayu क्या होता है। दोस्तों आप सब जानते ही होंगे <clears throat> कि जब पंखा के सामने अगर कोई किताब रख दे दिया जाए तो वो फड़फड़ाता ही फड़फड़ाता है। और दोस्तों अगर किसी कपड़ा को अगर हम किसी धागे पर टांग दें तो वो फड़फड़ाता ही फड़फड़ाता है। और किसी घिरनी को लेकर हम दौड़े तो वो घूरता ही घूरता है, घूरता है। जी हाँ दोस्तों, ये घूरता है, ये किसके कारण होता है? तो ये vayu के कारण होता है दोस्त, समझे दोस्त। तो आप पंखा के सामने बैठते हैं तो आपका बाल भी उड़ता है, बहुत सारे चीज़ ऐसे हैं जो मतलब फड़फड़ाते हैं। हम ये कह सकते हैं कि vayu जो है क्या पारदर्शी है, ठीक है, vayu जो है क्या पारदर्शी है। तो चलिए हम vayu के क्या-क्या गुणधर्म होते हैं और क्या नहीं होते हैं इसके विषय में आज पूरा जानकारी लेने ही वाले हैं। तो चलिए अब देखते हैं कि आज क्या सीखने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेंगे vayu।
तो अगर आपको ये दिख रहा है तो ठीक है, दिख रहा है तो जल्दी से कमेंट करके बताइए। चलिए, आपको ये दिख रहा है तो दोस्त आपको ये हम जूम कर दिए हैं, अगर आपको दिखेगा तो ठीक है। दोस्त लिखा हुआ है, थोड़ा सा पेन के कलर चेंज कर रहे हैं दोस्त। तो देखिए लिखा हुआ है हवा, यानी दोस्तों हम किसके विषय बात कर रहे हैं, हवा के बारे में ना। तो हवा अनेक, हवा के जो है ना अनेक नाम है। जैसे हर व्यक्ति का अनेक नाम होता है, जैसे कोई व्यक्ति है तो उसका नाम हर तरीका से होता है, उसी प्रकार हवा जो है, हवा का अनेक नाम है। जैसे दोस्तों हवा को हम वायु भी कहते हैं, हवा को वायु भी कहते हैं, और इसके बाद तान भी कहते हैं। क्या कहते हैं? तान और वात। जी हाँ दोस्तों, और वायुमंडल भी कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, हवा को हम वायुमंडल भी कहते हैं और हवा को हम समीर भी कहते हैं, हवा को समीर भी कहते हैं। इसके बाद हवा को हम पवन भी कहते हैं दोस्तों, और इत्यादि। तो आप हवा के नाम अगर लिखना चाहते हैं तो आप स्क्रीनशॉट फटाफट ले सकते हैं कि हवा के ये सब नाम होते हैं। हवा के हम इतने नामों से पुकार सकते हैं, जैसे कोई व्यक्ति को हम अनेक नामों से पुकार सकते हैं, उसी प्रकार हवा को भी हम अनेक नामों से पुकार सकते हैं। जैसे में आपको तो दिख ही रहा है वायु, तान, वात, वायुमंडल, समीर, पवन इत्यादि। तो दोस्तों इसके बारे में हम निम्नलिखित कुछ खास तथ्य है देखते हैं, अभी देखने वाले हैं कि यह क्या है। तो चलिए, अगर आप स्क्रीनशॉट ले लिए तो चलिए अब आगे चलते हैं। दोस्तों पहला पॉइंट है कि हवा, हवा जो है पृथ्वी का वायुमंडल है। हवा जो है दोस्त पृथ्वी का वायुमंडल, पृथ्वी का वायुमंडल कहने का मतलब हमारे चारों तरफ, हमारे चारों तरफ वायु ही वायु है। तो दोस्तों हमारे चारों तरफ वायु है ना, तो वो हो गया दोस्तों वायुमंडल। ओके, इतना समझे। अब दोस्त, दोस्तों देखिए दूसरा पॉइंट क्या है, इसके बिना मनुष्य जीवित नहीं रह सकता है। मनुष्य क्या, मनुष्य ही क्या, बहुत जीव ऐसे हैं जो वायु के बिना जीवित नहीं रह सकते हैं। बहुत सब जीव ही ऐसा है जो वायु के बिना जीवित नहीं रह सकते हैं, समझे। यानी वायु नहीं मिलेगी तो दोस्तों जितने भी जीव जंतु हैं सब नष्ट हो जाएंगे, मर जाएंगे। अब देखिए तीसरा पॉइंट क्या है। तीसरा पॉइंट है दोस्तों, इसके बिना संभवतः पृथ्वी पर रहने वाले, दोस्तों हम लोग पृथ्वी पर हैं, हम लोग दोस्त पृथ्वी पर हैं, <coughs> ठीक है। तो दोस्तों पृथ्वी पर रहने वाले सभी सजीवों का जीवित रहना असंभव है। जी हाँ दोस्तों, अगर वायु नहीं रहेगी तो सभी जीवों को जीवित रहना यानी कि जीना असंभव है, मर ही जाएगा, सब मर जाएगा, समझे दोस्त। तो अब देखते हैं आगे कि आगे क्या है।
दोस्तों आगे है इसका आकार यानी शेप, इसका आकार और आयतन यानी वॉल्यूम। दोस्तों इसका आकार और आयतन जो है ना अनिश्चित होता है। दोस्तों कहने का मतलब है क्या आप आज 10 किलो हैं तो क्या कल एक दिन में 20 किलो हो जाएंगे? आज 10 किलो हैं तो क्या एक दिन में कल 20 किलो हो जाइएगा? नहीं ना दोस्तों, वही है वायु का। तो देखिए हम लोग तो निश्चित, हम लोग का आयतन है, आकार है दोस्तों, लेकिन वायु का जो आकार और आयतन है ना वो अनिश्चित है। यानी आज वो 4 किलो का है तो कल 20-40 किलो का हो सकता है, समझे? तो वो होता है इसका आकार और आयतन। तो इसका आकार और आयतन क्या होता है? अनिश्चित होता है, ठीक है। अब देखिए आगे, <clears throat> यह बहुत सारे गैसों और धूल का या धूल के कणों का मिश्रण है। जी हाँ दोस्तों, यह जो वायु है ना <clears throat> बहुत सारे गैसों और धूल कणों का मिश्रण है। दोस्तों गैसों कहने का मतलब समझ रहे हैं, जैसे हमारे वायुमंडल में ना carbon dioxide, argon, nitrogen, hydrogen, ये सब गैसें हैं। तो उसमें गैसें और धूल कण, मिट्टी समझ रहे हैं, मिट्टी का धूल होता है आपको धूलकण। तो धूलकण भी क्या है, मिश्रित यानी मिलल है उसमें, समझे। वायु में क्या है, धूलकण और सारे गैस भी मिले हुए हैं। अब दोस्तों देखिए, यह एक द्रव्य है, यह एक मैटर है। ये बात करें तो दोस्तों यह एक पदार्थ भी है। जी हाँ दोस्तों, यह एक पदार्थ भी है। तो दोस्तों पदार्थ कहने का मतलब होता है कि कोई भी चीज़ है जिसका भार हो, आयतन हो, कुछ ना कुछ द्रव्यमान हो, तो वो होता है आपको पदार्थ जो स्थान घेरता है। तो दोस्तों वायु जो है स्थान भी घेरता है और उसका आयतन भी होता है। तो दोस्तों वो हो गया आपको द्रव्य यानी पदार्थ, समझे। अगर और अच्छे से पदार्थ समझना चाहते हैं तो दोस्तों बस इतना समझिए कि जिसका कोई ना कुछ ना कुछ द्रव्यमान हो, भार हो, तो वो होता है आपको द्रव्य, ठीक है, यानी पदार्थ, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अब आगे देख लेते हैं। आगे है दोस्तों, इसका कोई वास्तविक रंग नहीं होता है। जी हाँ दोस्तों, जैसे जैसे होता ना, जैसे गाजर का रंग लाल है, है ना, जैसे कोई भी कपड़ा लेते हैं तो उसका लाल, पियर, हरियर, ये सब इस तरह से रंग रहता है। लेकिन वायु का कोई रंग नहीं है, वायु का कोई रंग नहीं है, समझे दोस्त, वायु का कोई रंग नहीं। तो समझे दोस्त, तो ये सब होती है। अब आगे देखते हैं दोस्त कि यह क्या होता है। दोस्तों यह होता है गंधहीन। यह क्या होता है? गंधहीन होता है। जी हाँ दोस्तों, यह गंधहीन, गंधहीन कहने का मतलब समझ रहे हैं। तो दोस्तों थोड़ी सी मतलब हड़बड़ाहट आवाज़ आ रही है ना, तो थोड़ी दिक्कत हो ही रही है, मतलब अगल बगल से आवाज़ें आ रही है तो मेरे को दिक्कत हो रही है। अब देखिए दोस्तों है वायु, वायु चल नहीं रही है थोड़ी सी मारकर, तो चलिए हाँ चलने वाली है। वायु सभी दिशाओं में दबाव डालती है। जी हाँ दोस्तों, वायु जो है सभी दिशाओं में जोर डालती है। सभी दिशाओं कहने का मतलब समझ रहे हैं, पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण सब दिशाएं, समझे। तो ये सब होती है। <coughs> अब दोस्तों है, इसे संकुचित किया जा सकता है, इसे छोटा बड़ा किया जा सकता है, इसका साइज हो सकता है, जैसे हर चीज़ में जाएगा ना दोस्तों, अगर अगर वो गिलास में है तो गिलास का आकार ले लेगा, और वह किसी घर में है तो घर का आकार ले लेगा, यानी यह संकुचित होते रहता है। समझे दोस्त? तो वायु क्या होता है? पारदर्शी होता है। वायु पारदर्शी, पारदर्शी कहने का मतलब होता है दोस्तों वह किसी चीज़ से पार हो जाता है, वायु किसी चीज़ से पार हो जाता है। तो चलिए अब इतना तो वायु के बारे में हम अभी बताएं, और बताने के बाद चलिए आगे देख लेते हैं। इतना आपको स्क्रीनशॉट ले लेनी है, स्क्रीनशॉट ले लेनी है। तो ये सब हमने अभी तुरंत के तुरंत बताए हैं, तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, तब आपको अच्छी रहेगी। स्क्रीनशॉट लीजिए, जल्दी से लीजिए पट अपना। तो चलिए अब चलते हैं हम दोस्तों आगे। दोस्तों अब आती है हमें सवाल, अब आती है और हमें आगे सीखनी है दोस्तों कि वायु जो है हर जगह उपस्थित है। वायु जो है हर जगह उपस्थित है, घर के कोने, ग्लास, कहीं भी, दुनिया के कोई कोना में आपको वायु जो है हर जगह उपस्थित है। तो आपको लिखनी है दोस्तों हाँ कि दोस्तों वायु जो है ना हर जगह ही उपस्थित है, आप जहाँ चाहते हैं ना वहाँ उपस्थित है वायु। ओके, तो चलिए अब आगे देख लेते हैं। अब आगे आता है दोस्तों कि vayumandal kise kahate hain। दोस्तों वायु लिखा गया है ना, तो दोस्तों vayumandal kise kahate hain? दोस्तों vayumandal वायु के समूह को बोलते हैं दोस्तों vayumandal। वायु के समूह कहने का मतलब है दोस्तों वायु ढेर सारा मिल गया ना दोस्तों, मतलब हमारे चारों तरफ से सारा के सारा वायु ही है। तो वायु जितने भी हैं सारे वायु को, जहाँ वायु है वहाँ vayumandal हो ही गया। ठीक है, समझे दोस्त? तो ये होता है आपको vayumandal। तो vayumandal आप समझ गए होंगे कि क्या होता है। हमारे चारों तरफ जितने भी ये सब क्या है <coughs> vayumandal ही है। ओके, तो चलिए अब आगे देखते हैं। इसका अगर परिभाषा लिखना चाहते हैं तो ये रही परिभाषा दोस्तों। हमारे चारों तरफ के हवा को हम क्या बोलेंगे दोस्तों? Vayumandal। जी हाँ दोस्तों, हमारे चारों तरफ जितने भी हवा है ना दोस्त, तो वो है आपको सब vayumandal ही है। ओके, इतना तो आपको पता हो गया। तो चलिए अब आगे देखते हैं। अब आगे आता है दोस्त कि वायु में जल वाष्प जो है ना, जल वाष्प कहने का मतलब पानी का जो कण है ना वह उपस्थित है या नहीं है। हवा में जल वाष्प उपस्थित है या नहीं है, इसके विषय में हमें जाननी है। तो दोस्तों आप सब जानते ही होंगे, क्या आप सब जैसे बरसात के दिन जानते हैं? जी हाँ, आप सब बरसात के दिन <clears throat> जानते ही होंगे। दोस्तों क्या होता है, बरसात के दिनों में जब कागज़ पर हम कोई नमक रख देते हैं, तो कागज़ पर कोई जब नमक रख देते हैं तो वह कुछ समय के बाद क्या होता है, वह कागज़ जो है गीला हो जाता है। इसका मतलब यह है कि दोस्तों वायु में जो है जल वाष्प उपस्थित है।
समझे? यानी हम ये कह सकते हैं अगर बरसात में रखी नमक या मतलब क्या है किसी दिन में रखा हुआ नमक अगर उसमें पला जो रखा हुआ चीज़ जिसमें वो रखा गया यानी कागज़ पर रखा हुआ है तो कागज़ अगर पिघल जाता है तो इसका मतलब समझ जाइएगा कि वायु में जो है ना जल वाष्प उपस्थित है। ओके दोस्त, तो इतना तो आपको पता होगा कि वायु में जल वाष्प उपस्थित है, तो आपको लिखनी है हाँ। ओके, तो चलिए अब आगे देखते हैं आगे क्या होने वाला है। आगे आता है दोस्तों, वायु में ऑक्सीजन उपस्थित है। वायु में ऑक्सीजन उपस्थित है। दोस्तों वायु में ऑक्सीजन, जी हाँ वायु में ऑक्सीजन उपस्थित है, क्योंकि जब हम सांस लेते हैं ना दोस्त, तो वायु से सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन ही लेते हैं, तो वायु से सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन ही लेते हैं, यानी वायु में जो है ऑक्सीजन उपस्थित है। अगर इसका परीक्षण करना है तो दोस्तों मान लेते हैं आपके पास दो दो मोमबत्तियाँ हैं, दो मोमबत्तियाँ हैं। अगर दो मोमबत्ती को आप जला दीजिए, जलाने के बाद दोस्तों एगो के ऐसे ही छोड़ दीजिए और एगो के किसी बाल्टी या किसी चीज़ से ढक दीजिए, देखिए कि वह कित कौन ज़्यादा जल रहा है। जो जलेगा समझिए कि वह वायु की उपस्थिति में यानी ऑक्सीजन लेके जल रहा है, और जो नहीं जलेगा समझिए कि उसमें उसे ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है। यानी हम ये कह सकते हैं जो जलेगा ना तो समझ लीजिए कि वो वायु के सहायता से जल रहा है, यानी हम ये कह सकते हैं कि वायु में ऑक्सीजन उपस्थित है। परीक्षण करने का यही तरीका है। अगर जब भी आप कोई दिया जलाते हैं अगर जल जाता है तो समझिए कि वायु में जो है ऑक्सीजन उपस्थित है, नहीं जलता <coughs> तो समझ जाते हैं कि वायु में जो है कि वायु में जैसे ऑक्सीजन उपस्थित नहीं है। तो इतना तो आपको आया। अब चलते हैं दोस्तों आगे की ओर। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको नहीं आ रहा है तो मेरे को कमेंट में बताइएगा, मैं आपका सॉल्यूशन दूंगा और आप मेरे साथ रहें और मैं आपके साथ रहता हूँ। दोस्तों आगे देखनी है वायु में नाइट्रोजन उपस्थित है या ना है। वायु में नाइट्रोजन, जी हाँ दोस्तों हमने आपको पहले ही बताया कि वायु में नाइट्रोजन जो गैस है तो वह उपस्थित है ही है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आगे चलते हैं। अब आ, आ, आगे आता है दोस्तों, वायु में कार्बन डाइऑक्साइड जो है उपस्थित है या नहीं है। वायु में कार्बन डाइऑक्साइड यानी कार्बन डाइऑक्साइड गैस है दोस्तों, तो यह उपस्थित वायुमंडल में है ही है। क्योंकि दोस्तों इसे परीक्षण करने का एक तरीका है, जब आप लकड़ी जलाते हैं कहीं घरों वरों में, तो क्या आप देखते हैं कि कुछ समय बाद बैठे बैठे आपका जो घुटना है दर्द करने लगती है। इसका मतलब है कि घुटना में जब कार्बन डाइऑक्साइड जाती है ना दोस्त, तो वो दर्द करने लगती है। तो हम ये कह सकते हैं कि वायु में कार्बन डाइऑक्साइड उपस्थित है। ओके, इतना आपको आया, बस इतना समझिए कि वायु में कार्बन डाइऑक्साइड उपस्थित है ही है। ठीक है दोस्तों, आप बच्चे हैं तो इतना जाननी है जाननी है कि वायु में कार्बन डाइऑक्साइड उपस्थित है। चलिए अब आगे देखते हैं।
अब आगे आता है दोस्तों, वायु में धूलकण उपस्थित है या नहीं। दोस्तों हम तो कहेंगे कि हाँ, हम तो कहेंगे कि वायु में धूलकण उपस्थित है। कैसे दोस्तों? क्या आप सब जब गरीब आदमी जो रहते हैं उनके घरों में जाते होंगे तो देखते होंगे कि खपड़ा वगैरह रहता है तो उससे प्रकाश आता है, या अमीर आदमी भी है तो उसके घरों में जो खिड़कियां होती हैं तो उससे भी प्रकाश की किरणें आती हैं, तो उसमें आपको दिखाई देने लगती है। जब प्रकाश की किरणें आती है तो आपको दिखाई देती है कि वायु में जो है धूल कण उपस्थित है। जैसे आप रात में टॉर्च बारिएगा आसमान में, खुले आसमान में, आपको धूलकण दिखाई देंगे। यानी हम ये कह सकते हैं कि वायु में धूल कण उपस्थित है, ठीक है। तो चलिए अब देख लेते हैं आगे। <clears throat> साथ ही साथ आप लिखते चलिए वीडियो को पॉज कर करके। तो चलिए आगे देखते हैं दोस्तों। अब बात कर लेते हैं वायु की संरचना, कि वायु की संरचना कितना है कितना नहीं है। दोस्तों वायुमंडल में जो हमारा वायु है यानी ऑक्सीजन जो है मेरा, ऑक्सीजन आपका कितना है, ऑक्सीजन ऑक्सीजन आपका दोस्तों इक्कीस प्रतिशत है, इक्कीस प्रतिशत है दोस्तों। वायुमंडल में जो ना है ना ऑक्सीजन जो है इक्कीस प्रतिशत है। और दोस्तों और दोस्तों आपको नाइट्रोजन जो है, नाइट्रोजन नाइट्रोजन जो है दोस्तों आपको अठहत्तर प्रतिशत है। कितना है? अठहत्तर प्रतिशत है। और दोस्तों बाकी अन्य गैस है जीरो पॉइंट जीरो एक ऐसे, जैसे आर्गन उर्गन है तो बस अन्य गैस कितना है इस तरह से है। <coughs> दोस्तों आपको मिलाने पर क्या आपको सौ हो जा रही है? अन्य गैस कितने हैं जीरो पॉइंट जीरो एक इस तरह से है। यानी जैसे आर्गन की बात करें तो जीरो पॉइंट पाँच है, जीरो पॉइंट पाँच है आर्गन का, तो आर्गन का है, ठीक है। तो इस तरह से है दोस्तों। अगर आप अठ, अगर आप देखिए यहाँ, अगर आप देखिए इक्कीस और अठहत्तर जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा आपको निन्यानवे हो जाएगा। और एक एक मतलब जीरो पॉइंट एक, जीरो पॉइंट पाँच, जीरो पॉइंट सिक्स इसी तरह से कर करके जीरो पॉइंट आठ मतलब अन्य गैस जो है, ठीक है। तो वायु की संरचना ये है। आपको से सर पूछेंगे कि वायु में जो है ऑक्सीजन कितना प्रतिशत उपस्थित है, तो आपको कुछ नहीं करनी, डायरेक्ट कहनी कि सर वायु में जो है आपको इक्कीस प्रतिशत उपस्थित है ऑक्सीजन, और नाइट्रोजन कितना है तो आपको अठहत्तर प्रतिशत उपस्थित है, और अन्य गैस आपको कितने हैं जीरो पॉइंट जीरो एक दो इस तरह से है आपको, ठीक है। तो आपको डरनी नहीं है एग्जाम में कि क्या होगा, कितना होगा, कितना प्रतिशत नहीं होगा। आपको पट से बस याद रखनी है और जवाब दे देनी है पट से। तो इतना तो आपको आया। चलिए और आगे देख लेते हैं, वायु के ही बारे में हम बात कर रहे हैं दोस्त। तो आगे देख लेते हैं दोस्तों कि मिट्टी में वायु उपस्थित है या नहीं। दोस्तों मिट्टी में हवा जो है उपस्थित है या ना, इसके विषय में देख लेते हैं दोस्तों।
क्या आप जब बारिश होता है तो क्या आप देखे हैं कि बुलबुले निकलते हैं? जब बारिश होता है तो क्या मिट्टी में से बुलबुले आप निकले देखे हैं? जी हाँ दोस्तों, आप देखे ही होंगे, या आप नहीं देखे होंगे तो आपने माता पिता से पूछेगा तो वो बताएंगे कि हाँ निकलते हैं। वो इसलिए निकलता है दोस्तों क्योंकि मिट्टी में जो है ना वायु उपस्थित है, मिट्टी में वायु उपस्थित है। तो हम ये कह सकते हैं कि मिट्टी में वायु उपस्थित है, तो आपको पट से कहना है कि हाँ, ठीक है। कोई भी पूछेंगे तो आपको बतानी है कि मिट्टी में वायु उपस्थित है ही है। ओके, तो चलिए अब आगे देखते हैं कि आगे क्या होता है। अब दोस्तों आते हैं वायु के कुछ उपयोग देख लेते हैं कि वायु का उपयोग और इससे क्या-क्या कार्य हो सकते हैं, इस मतलब इसका उपयोग देख लेते हैं कि क्या-क्या में होता है, ठीक है। तो चलिए पहले दोस्तों हम देख लेते हैं क्या-क्या में होता है। दोस्तों पहला पॉइंट है आपको, वायु बादल को एक जगह से दूसरी जगह ले जाती है। बादल समझ रहे हैं, हमारे आकाश में बादल हैं दोस्तों, जो पानियाँ होते हैं जो गिराते हैं। तो दोस्तों बादल जो है एक स्थान से मतलब वायु जो है बादल को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाते हैं, जिससे विभिन्न स्थानों पर बारिश ना होती है। जी हाँ दोस्तों, बादल को वह इधर उधर करती रहती है वायु। जैसे अगर हम पंखा को चला दे तो कोई वस्तु उड़िया कर नहीं चला जाता है, उड़कर चला जाता है। तो उसी प्रकार है वायुमंडल में भी वायु के मतलब वायुमंडल में भी हवा के जरिए बादल जो है ना एक स्थान से दूसरे स्थान इधर उधर होते रहते हैं दोस्तों, घूरते ही रहते हैं। तो इतना तो आपको आया। तो चलिए पहला पॉइंट तो आपको ये रहा था, और दूसरा पॉइंट देखिए क्या है। और दूसरा पॉइंट है दोस्तों, दूसरा पॉइंट है यह पौधे के बीजों को इधर उधर फैलाने में सहायता होती है। जी हाँ दोस्तों, आप जानते ही होंगे कि जब कोई पेड़ पौधा जब नीचे उसके बीज तो कभी गिर गिरते हैं, पर वो हवा के जरिए क्या हो जाते हैं कि दूसरी जगह चले जाते हैं। तो ये वायु के सहायता से होते हैं कि यह पौधे एवं बीजों को इधर उधर मतलब फैलाने में सहायता करते हैं वायु, ठीक है। अब आगे आता है दोस्तों, यह पंछी चमगादड़ एवं कीटों को उड़ने में मदद करती है। जी हाँ दोस्तों, यह जो वायु है पंछी, चमगादड़ एवं कीटों को उड़ने में मदद करती है। वायु जो है कीटों, चमगादड़, ये सब जितनी पंछियाँ हैं ना दोस्तों, तो वह वायु के सहायता से ही उड़ते हैं, ठीक है। तो ये आपका थी, चलिए अब नोट्स लिख सकते हैं। और चौथा है दोस्तों, चौथा आपको है कि देख लीजिए, चौथा यहाँ है आपको, ये है चौथा। चौथा, यह अन्य कणों को भूसा से अलग करने में सहायता करती है। जी हाँ दोस्तों, आजकल के युग में तो लोग गाड़ी से मतलब भूसे को उड़ा दे रहे हैं, लेकिन पहले के युग में क्या होता था कि जब गाड़ी वगैरह नहीं होता था तो लोग हाथे से मतलब पीट पीट कर और धान उन होता था ना उसको मतलब ओसाते थे तो सूप वगैरह से। तो हम ये कह सकते हैं कि वायु जो है अन्य कणों को यानी धान जो होता है ना ये सब, वो सबको मतलब अलग करने में सहायता करती है हवा, ठीक है। तो चलिए इतना तो आपको आ ही गया होगा। तो चलिए अब आगे देख लेते हैं। <clears throat> दोस्तों यह नावों को खोने सॉरी हाँ खेने हैं, खेने में मदद करता है और गल ग्लाइडर, पैराशूट तथा हवाई जहाज को चलाने में यह सहायता करती है। <clears throat> जी हाँ दोस्तों, वायु जो होती है, ग्लाइडर, ये सब जो गेम है, पैराशूट, हवाई जहाज को ये चलाने में सहायता करती है।
तो दोस्तों ये थी आज की ये लेक्चर। तो आज के लेक्चर में मतलब ख़त्म ही हो गया है और हमने क्या सीखा, चलिए इसके विषय में हम चर्चा कर लेते हैं। दोस्तों हमने सीखा कि वायु हो, क्या होती है। वायु जो होती है दोस्तों आपको मतलब हर जगह उपस्थित ही उपस्थित है, जिसको हम वायुमंडल कहते हैं। हमने ये सीखा कि वायु हर जगह उपस्थित है, जिसे हम वायुमंडल कहते हैं, ये तो हमने सीखा। और दूसरा में सीखा दोस्तों कि वायु जो होती है मतलब हर जगह घूरते ही घूरती है। तो हम ये कह सकते हैं दोस्तों, हवा जब घूरती है ना, गतिशील गतिशील होती है तो उसको हम पवन भी कहते हैं। यानी आपको पहले ही बताया था कि हवा को अनेक नाम है। <coughs> तो ये सब हमने सीखा। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। हम आपको कुछ सवाल दे रहे हैं, मेरे को कमेंट में बताने का प्रयास कीजिएगा। तो चलिए पहला सवाल है, वायु में नाइट्रोजन नाइट्रोजन कितना है? ये है पहला सवाल दोस्त। और दूसरा सवाल एक और ले लीजिए, वायु में नाइट्रोजन नाइट्रोजन उपस्थित है, यह है दूसरा सवाल। और तीसरा सवाल है दोस्त, वायु में ऑक्सीजन वायु में ऑक्सीजन उपस्थित है, उपस्थित है। तो चलिए आप इसका उत्तर कमेंट में बताने का प्रयास कीजिएगा, और नहीं बनेगा तो हम हैं आपके साथ। और तो चलिए आज का जो चैप्टर था ना वो समाप्त हुआ। तो अगले लेक्चर में दोस्तों अगले चैप्टर स्टार्ट करेंगे। तो अगर आप अगले चैप्टर को देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को है ना, आपके नीचे लाल कलर का लिखा हुआ मिलेगा, इस तरह से लिखा हुआ मिलेगा आपको, इस तरह से आपको लिखा हुआ मिलेगा S U B S C R I B E. तो दोस्तों उस पर आप दाब दीजिए, उस पर आप क्लिक कर दीजिए ताकि अगला वीडियो आपको जल्द ही मिले। और दोस्तों घंटी जो है ना, घंटी पर भी मतलब बजना चाहिए, घंटी ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पे समाप्त होता है, फिर मिलेंगे अगले लेक्चर में और अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा।